नमस्कार किसान साथियों, मैं देवेंद्र सिंह पंवार आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel only farming में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे हमारे सभी जो किसान भाई हैं उनके जो खास सबसे उनके दिल के पास में रहने वाली फसल लहसुन की। लहसुन जैसे आपको पता है कि ये मसालों के अंदर और मसालों के साथ साथ में दवाइयों के अंदर बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में इस्तेमाल होती है। और अभी आपको अगर पता हो तो कभी कोरोना के अंदर इसका भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा जो हार्ट पेशेंट होते हैं, जो ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, और इसके अलावा भी जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है उसको भी मजबूत करने के अंदर लहसुन उपयुक्त होती है। तो किसान साथियों, अब हम बात करते हैं जलवायु की, कि इसके लिए कौन सी जलवायु सबसे उपयुक्त होती है। तो साथियों, इसके लिए जलवायु नमी वाली और ठंडी बहुत ज़्यादा उपयुक्त होती है। और उसके हमारा जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र के अंदर ये वाला जो जलवायु है लगभग अपना सितंबर लास्ट से लेकर के दिसंबर जनवरी तक जो टाइम पीरियड चलता है, ये वाला इसी जलवायु के अंदर अंतर्गत आता है। इसलिए हम अधिकतर लहसुन को लगाते भी अक्टूबर के आसपास में ज़्यादा हैं। बहुत सारे किसान भाई जो अगेती करते हैं, वो अगेती लगाने के अंदर किसान साथियों को हमेशा अगस्त लास्ट या सितंबर के अंदर अंदर तक उनको इसको लगा देना चाहिए। और इसके अंदर जो बूटी लगाते हैं हमारे बहुत सारे किसान साथियों, तो उनके लिए ये वाला टाइम ज़्यादा उपयुक्त होता है, क्योंकि उसका थोड़ा सा टाइम पीरियड ज़्यादा होता है ऊटी का। क्या दस घंटे के आसपास का जो दिन होता है वो इसके जो कंद निर्माण के लिए बहुत ज़्यादा उपयुक्त होता है। जब रातें लंबी होती है तो इसके लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि उसको नमी वगैरह मिलना और जो इसके लिए एक उपयुक्त जो इन्वायरमेंट रहता है वो उस समय में बनता है, तो वो इसके लिए बहुत उपयुक्त होता है। अब साथियों, हम अब बात करते हैं कि खेत की तैयारी। तो खेत की तैयारी के अंदर साथियों, आपको सबसे पहले आपका खेत है उसको अच्छे से गहरी जुताई करनी है दो से तीन बार, और उसके बाद में उस पर पाटा लगा करके या रोटावेटर से आपको खेत को पूरा अच्छा समतल बना लें। और उसके बाद में आप उसके साथ उसकी जो क्यारियाँ वगैरह बनानी रहती है वो आप क्यारियाँ उसके अंदर बना सकते हैं। और क्यारियों के साथ में आप पानी के देने के लिए उसके अंदर नालियाँ बना दें कि ताकि आपका जो सभी जितनी भी क्यारियाँ हैं वहाँ तक पानी अच्छा सुचारू रूप से पहुँच सके। और साथ ही एक चीज़ का और इसमें खास विशेष ध्यान रखें, आप जिस खेत में भी आप लहसुन लगाने का आपका प्लान बन कर रहे हैं उस खेत के अंदर ड्रेनेज सिस्टम यानी कि पानी की जो निकासी है उसकी व्यवस्था अच्छी उपयुक्त तो होनी चाहिए, क्योंकि इस लहसुन के अंदर कहीं पर भी पानी भरा हुआ रहता है तो वो हमारी इस फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान देता है। अब साथियों, हम बात करते हैं इसके लिए उर्वरकों की, खाद और उर्वरक। साथियों, जब हम बात करते हैं लहसुन के अंदर खाद और उर्वरकों की, तो सबसे हम अगर अभी तक हम आपको पता है कि हम इस्तेमाल भी करते हैं गोबर की खाद बहुत ज़्यादा इस लहसुन के अंदर, लेकिन इस गोबर की खाद लगभग आपको सात से आठ टन प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इस्तेमाल करना चाहिए।
एक इस लहसुन के लिए। और अगर कोई हमारे किसान साथी उनके पास में गोबर की खाद की जगह अगर कोई वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करना चाहता है तो वर्मी कंपोस्ट लगभग लगभग दो से ढाई टन प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका इस्तेमाल करें। क्योंकि हमारे बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं कि कोई मार्केट से ख़रीद करके लेके आते हैं, दो कट्टे या तीन कट्टे ला करके उनको फेंक देते हैं और कहते हैं कि हमने तो वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल किया है तो हमें इस खाद की ज़रूरत नहीं है। तो साथियों, जब तक आप वर्मी कंपोस्ट दो से ढाई टन प्रति एकड़ के हिसाब से आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, तब तक आपको उसका उतना पूरा उपयुक्त जो उसका रिज़ल्ट मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिल पाए। और फिर आप कहेंगे कि साहब ये तो जैविक है, इसका कोई असर आता नहीं है, तो आपने उसका जो इस्तेमाल ही आपने बहुत कम किया है तो उसका असर वास्तव में नहीं आएगा। तो अगर आप जब भी अगर हमारे कोई किसान साथी अगर वर्मी कंपोस्ट इस्तेमाल करना चाहता है तो हमारी तो उनको ये राय होगी कि वो उसे घर पर ही बना करके उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि दो से ढाई टन अगर आप एक एकड़ के अंदर इस्तेमाल कर लेंगे तो वो मार्केट से अगर आपको ख़रीद के लाने में आपका बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होगा और वो आपकी जो लागत है वो बहुत ज़्यादा और बढ़ जाएगी। अब साथियों बात करते हैं इसके अंदर जो हमारे दूसरे रासायनिक उर्वरक है उनको हमें कितना और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। तो साथियों जो हमारे सबसे पहले नाइट्रोजन जो है यानी कि यूरिया, आप यूरिया को आपको उसके अंदर 30 किलो, डीएपी लगभग 35 किलो के आसपास और एमओपी यानी कि पोटाश उसको लगभग आपको 27 से 28 किलो, ये पूरा मिक्सचर जो है आपको लगभग एक एकड़ के अंदर आपको इसका इस्तेमाल करना है। और ये आपको आपकी जो लास्ट जुताई रहती है वो जुताई के समय आप पहले इसको इस्तेमाल कर लें, उसके बाद में आप लास्ट जुताई कर लें, या फिर आप अगर आप मशीन से अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप जुताई करने के बाद में भी आप इसको खाद को दे करके आप मशीन से आप बुआई कर सकते हैं। साथियों अगर जैसे हमारे कोई किसान साथी डीएपी की जगह पर अगर कोई सिंगल सुपर फास्फेट भी यूज़ इस्तेमाल करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। उसके लिए आपको लगभग 250 से 300 किलो सिंगल सुपर फास्फेट आप उसका इस्तेमाल करें। और अभी आजकल मार्केट के अंदर जो सिंगल सुपर फास्फेट है वो जिंकेटेड आता है, यानी कि उसके अंदर जिंक भी रहता है, तो वो हमारे लिए एक अलग से एक और न्यूट्रिएंट्स भी उसके साथ में शामिल हो जाएगा, तो वो हमारे लिए एक अच्छा बात रहेगी। और वैसे भी जो हमारी लहसुन की जो फसल है एक थोड़ी लंबी फसल है, लगभग डेढ़ सौ दिन से लेकर के एक सौ साठ सत्तर दिन तक जाती है, तो इसको कुछ ज़्यादा फर्टिलाइज़र्स की उर्वरकों की ज़रूरत पड़ती है, तो वो इसके भी हम आसानी से इसकी पूर्ति कर सकते हैं। और साथियों ये सारी जो चीज़ें हैं इनका तो आपको इस्तेमाल करना है जो हमारी बुआई के पहले आप इन सभी को आपको इस्तेमाल कर लेना है। किसान साथियों अब लगभग 20 से लगभग 40 दिन के बीच की जब आपकी फसल हो जाती है तब आप माइकोराइजा का इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि ये जो फसल है हमारे लिए बहुत ज़्यादा खास अहमियत रखती है। तो आप माइकोराइजा का जब आप एक बार इसमें इस्तेमाल करेंगे तो आपको आपका उत्पादन उसमें 100% आपका बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और उसके ऊपर आपको मैं आपके ज़्यादा जानकारी के लिए हमने एक वीडियो बना रखा है माइकोराइजा के ऊपर, वो मैं आई बटन पर आपको उसके लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। और साथियों जब अगर आप 40 दिन की जब हमारी फसल हो गई तो 40 दिन की अवस्था के बाद में आप उसके अंदर जो हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर आप कैल्शियम ले सकते हैं और कैल्शियम के इसमें कैल्शियम नाइट्रेट भी एक आपके पास में ऑप्शन है जिसमें कैल्शियम और उस साथ में नाइट्रोजन भी आ जाता है। अगर आप साथ में वो नहीं इस्तेमाल करते हैं तो आप उसके अलावा आप यूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। लगभग 30 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप उसको इस्तेमाल करें। और अगर हमारे किसान साथियों ने अगर पहले सिंगल सुपर फास्फेट अगर इस्तेमाल नहीं किया है डीएपी की, और उन्होंने उसकी जगह डीएपी का इस्तेमाल किया है तो उनको जिंक सल्फेट लगभग सात से आठ किलो प्रति एकड़ के एकड़ के हिसाब से आप उसको भी दे दें। साथियों, जब हमारी फसल लगभग 50 से 60 दिन की जब अवस्था हो जाती है, तब आप उसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर बोरोन का, उसके अलावा एक पोटेशियम और सल्फ़र, इनका इस्तेमाल आप ज़रूर करें। और आप अगर इसके अलावा भी अगर कोई दूसरे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, आपकी जो अगर आपने मिट्टी परीक्षण करवाया है तो आप उसके अनुसार ही आपकी जो फसल है उसकी अवस्था को देखते हुए उस या आपको उसमें कोई किसी चीज़ की कमी लगती है तो उसके अनुसार आप दूसरे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। साथियों, मैंने आपको मैंने आपको इसके अंदर पोटाश के लिए आपको जो बोला है, ये पोटाश के लिए आप विशेष इसमें ध्यान रखें कि यह म्यूरेट ऑफ पोटाश जो आता है, यानी कि आप जो इसमें उसका जो म्यूरेट ऑफ पोटाश आता है उसका आप इस्तेमाल नहीं करना है इसमें। आपको इसके लिए वाटर सोल्यूबल, पानी में जो घुलनशील जो पोटाश आता है उसी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये पानी के अंदर घुलनशील होता है, वही आपकी फसल को पूरी तरह से मिलेगा, अन्यथा वो केवल आपका एक तरह से उसमें अधिकतर आपका भाग वेस्टेज चला जाता है और हमारी फसल को उसका पूरा फ़ायदा नहीं मिल पाता है। अब साथियों, ये आपका पूरी तरह से आपका जितना भी उर्वरक है और इसके अंदर आपका पूरा इसमें कंप्लीट हो गया। और साथियों, अगर आपको ये जो पानी में घुलनशील जो उर्वरक है इनके बारे में अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो इसके ऊपर भी हमने एक पूरा वीडियो बना रखा है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, उसकी भी मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से इसको ज़रूर देखें। अब साथियों, हम बात करते हैं जो हमारे फसल है, जो लहसुन है, इसका हमें किस तरीके से बीज उपचार करना चाहिए और कैसे हमें लगाना चाहिए। साथियों, अब जब हम बात करते हैं अब बीज के लिए, जब हमें बीज लगाना है तो बीज हमारे इस क्षेत्र के अंदर जो सबसे ज़्यादा प्रचलन में है, फर्स्ट ऊटी, उसके साथ में सेकंड ऊटी, उसके अलावा जो यमुना सफ़ेद, फर्स्ट सेकंड, ये भी बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। आप इनमें से आप किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे बहुत सारे किसान भाई अगेती खेती करते हैं तो वो लगभग अगस्त लास्ट से लेकर के सितंबर के अंदर वो कर सकते हैं। तो किसान साथियों, आप अगर हमारे बहुत सारे किसान साथी जो फर्स्ट ऊटी को अधिकतर अगस्त के शुरुआत में ही लगा देते हैं और वो उस समय बहुत ज़्यादा गीली भी होती है, तो अगर आप उसको बहुत ज़्यादा जल्दी लगा देंगे और गीली रहेगी वो, तो वो अंकुरण नहीं दे पाती है। और वो उस कारण से अगर आपने देखा हो तो जो हमारे किसान साथी जल्दी लगाते हैं उसका अंकुरण आने के अंदर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन यही जो थोड़े से लेट लगाते हैं और थोड़ी सूख जाती है तो वो कली लगाने पर उसका अंकुरण थोड़ा जल्दी हो जाता है और वो दोनों के अंदर वेरिएशन में आपको कुछ बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखेगा।
अब साथियों, अब हम बात करते हैं जब बीज की, तो आपको इसके अंदर बीज लगभग ढाई क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अंदर आपको कली से कली के बीच में लगभग आठ सेंटीमीटर की डिस्टेंस रखना है और आपके जो रो से रो होती है, लाइन से लाइन, उसके अंदर लगभग आपको 12 सेंटीमीटर की आपको उसके अंदर दूरी बना के रखना है। साथियों, जब हम बात करते हैं बीज उपचार की, तो बीज उपचार के अंदर आपको कार्बोक्सिन प्लस थायरम, इन दोनों का मिक्सचर या कार्बेंडाजिम और मेनकोजेब, इन दोनों के मिक्सचर को लगभग दो से तीन ग्राम प्रति किलो बीज की दर से आप इसका इस्तेमाल करें। या फिर और इसके साथ में साथियों एक और आप थायमेथोक्साम का भी ज़रूर इस्तेमाल करें, लगभग पाँच एम एल प्रति किलो बीज की दर से आप इसका इस्तेमाल करें। इसके अंदर एक कीटनाशक है और एक फफूंदनाशक, ये दोनों मिलकर के जो हमारे शुरू में जो अगर कोई थ्रिप्स आती है या कोई कीट आता है तो उसकी भी रोकथाम कर देते हैं। और उसके अलावा जो फंगीसाइड अगर कोई फंगस के उसको भी रोकता है और जो हमारा अंकुरण है उसको भी जल्दी शुरू करता है, क्योंकि वो जो एक हमारा बीज रहता है वो एक तरह से सोई हुई अवस्था में रहता है, उसको वापस से एक जागृत अवस्था के अंदर ला करके हमारा जो अंकुरण है उसको जल्दी कर देता है। तो किसान साथियों, ये जो है मिट्टी जनित और बीज जनित जो कुछ रोग होते हैं उनको भी बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है, क्योंकि अब जैसे हम बहुत सी बार देखते हैं कि हम लगाने के बाद में बहुत सारे जो पौधे हैं वो उसना या सही चलते नहीं है, या फिर आपको मतलब एक उसके ऊपर कोई अटैक आपको लगता है किसी कीट का ऐसा, तो वो उसको भी नहीं आने देते हैं। किसान साथियों, अब हमारे जो कि भी किसान साथी इसके अंदर सबसे पहले वीडीसाइड जो खरपतवार नाशकों का इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो वो इसके अंदर जो आपने एक बार इसके अंदर चुपाई कर दी, चुपाई करने के बाद में जब आप पहला पानी देते हैं, उस पहले पानी देने के पहले या, या उसके आगे आगे आपको पेंडामेथिलिन या ऑक्सीफ्लोरोफिन, आप इन दोनों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इनका जो डोज है, आप जिस कंपनी का भी आप उसके अंदर ले रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर अलग-अलग कंसंट्रेशन वाले मार्केट के अंदर उपलब्ध हैं, तो आप जो आप उसमें इस्तेमाल कर रहे हैं आप उसके अनुसार, उसके डोज के अनुसार आपको इस्तेमाल करना है। ये लहसुन के बारे में और भी अगर आपके कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर दें, कि ताकि हम जो अगला वीडियो बनाएंगे इसका अगला भाग, उसके अंदर हम आपको ये सारे प्रश्नों के उत्तर उसके अंदर देने की कोशिश करेंगे। किसान साथियों, उम्मीद करते हैं अब आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो आप हमारे दूसरे किसान साथियों तक भी इसको ज़रूर पहुंचाएं। और हम अब इसके आगे का जो भाग है वो हम आपके लिए अगले एक पार्ट के अंदर बनाएंगे, जिसके अंदर इसके बाकी की जितनी भी जानकारी है वो हम आपको उसके अंदर देंगे। धन्यवाद किसान साथियों, जय हिंद, जय भारत।